काफ़ी दिनों के वेट के बाद फाइनली MSI ने अपने Bravo 15 2020 वेरिएंट को India में लॉन्च कर दिया, जो कि अब आप लोगों को फ्लिपकार्ट में देखने को मिल जाएगा, जिसका वेट काफ़ी दिनों से हम लोग अमेजन इंडिया के ऑफिशियल साइट पे कर रहे थे, लेकिन खैर ये लैपटॉप फाइनली आ ही गया। लेकिन आते ही बहुत ज़्यादा मार्केट में कॉम्पिटिशन भी आ गया है दोस्तों। तो आज की इस वीडियो में आपको बताऊँगा कि आपके प्राइस सेगमेंट में कौन सा लैपटॉप सही होने वाला है और आपके ही वोटिंग की वजह से मैं इस चैनल पे फिर से कंटिन्यू करने वाला हूँ हिंदी वीडियो। तो इसी बात पे इस वीडियो को लाइक भी कर दीजिएगा और मेरे सारे इंग्लिश सब्सक्राइबर को भी यहाँ पे बहुत ज़्यादा thank you कि आप लोगों ने मुझे इतना ज़्यादा सपोर्ट किया। देखिए दोस्तों, मैं आप लोगों के लिए फ्यूचर में एक डेडिकेटेड इंग्लिश चैनल भी बना दूंगा अगर आप लोगों का ऐसे ही प्यार और सपोर्ट बना रहा। तो इसी बात पर चलिए वीडियो को शुरू कर लेते हैं। सो MSI Bravo 15 2020 variant का एक ही वेरिएंट आया है India में, जो कि Ryzen 5 के प्रोसेसर के साथ आता है, 4600H वाले CPUs के साथ आता है दोस्तों। AMD का रेडियन का ग्राफिक्स कार्ड आप लोगों को मिलता है, जो कि 5500M वाला होने वाला है, जो कि काफ़ी पावरफुल है दोस्तों। और डिस्प्ले जो है 15.6 इंचेस का FHD display है, जिसमें आप लोगों को 144 हर्ट्ज रिफ्रेश रेट मिलता है। पचहत्तर हज़ार का प्राइसिंग है दोस्तों, जिसमें आप लोगों को 144 हर्ट्ज दिया जा रहा है, तो ये काफ़ी बढ़िया बात है। पावर के मामले में 51 वाट आवर का बैटरी मिल जाएगा, जिसमें आप लोगों को 180 वाट AC अडेप्टर भी मिल जाता है। और इस प्राइस सेगमेंट में आपको ये इकलौता है ऐसा लैपटॉप है जिसमें आप लोगों को सिक्सटीन जीबी का रैम मिल जाता है बत्तीस सौ मेगाहर्ट्ज़ का, तो ये काफ़ी बढ़िया एक एड ऑन है। लेकिन इसमें जो है आप लोगों को फुल साइज कीबोर्ड देखने को नहीं मिलता है, सिंगल रेड कलर का आरजीबी कीबोर्ड मिलता है। डिज़ाइन टिपिकल आप लोगों को MSI laptop जैसा ही देखने को मिलेगा, लेकिन काफ़ी बढ़िया है। लेकिन उतना ज़्यादा भी बहुत से लोगों को पसंद नहीं आएगा। डिस्प्ले का भी बेजल्स थोड़े यहाँ पर साइड की तरफ अच्छे लेकिन ऊपर की तरफ बड़े। लेकिन यहाँ पर जो इसका परफॉर्मेंस होने वाला है गेमिंग में आप लोगों को बहुत ही बढ़िया FPS मिलने वाला है। लेकिन अब बात आती है कॉम्पिटिशन की, तो उसके कॉम्पिटिशन में बहुत से लैपटॉप है, जैसे कि Dell G5 special edition में आप लोगों को फुल AMD मिल जाता है, लेकिन इसमें आप लोगों को वन ट्वेंटी हर्ट्ज मिलता है। Asus TUF Gaming A15 है, जो कि बहुत ज़्यादा यहाँ पर फेवरेट लैपटॉप हुआ है 2020 में। HP Omen आ जाता है, जिसमें आप लोग को 1650 Ti मिल जाता है, और उसके बाद HP Pavilion Gaming 15 तो है ही। तो ये कुछ लैपटॉप है जो इसके कॉम्पिटिशन में है। तो जो आप लोगों को मिलता है दोस्तों थर्मल्स तो आप लोगों को MSI Bravo 15 में अच्छा मिलता ही है, और इस लिस्ट में आप लोगों को सिर्फ HP Omen में ही थर्मल्स जो है बहुत ही बढ़िया देखने को मिलेंगे। बाकी तीनों ही लैपटॉप में थर्मल्स बहुत ही ज़्यादा डिसेंट है। और मुझे यहाँ पर MSI Bravo का जो थर्मल्स है दोस्तों बहुत ही बढ़िया लगा। यहाँ पर जो आप लोगों को कूलिंग सिस्टम दिया जा रहा है बहुत ही बढ़िया है। बैटरी के मामले में इन चारों ही लैपटॉप जो आप लोगों को सामने दिख रहा है, MSI Bravo से ज़्यादा कुछ आप लोगों को डिफरेंस देखने को मिलेगा नहीं, क्योंकि Bravo 15 में भी आप लोगों को fifty one watt hour fifty one watt hour का ही बैटरी मिलता है, और इन चारों में ही आप लोगों को एक दो वाट आवर का ऊपर नीचे मिलेगा। Asus TUF में थोड़ा ज़्यादा कम है, लेकिन ओवरऑल जो बैटरी परफॉर्मेंस है वो ज़्यादा आप लोगों को डिफरेंट देखने को मिलेगा नहीं। लेकिन हाँ, यहाँ पर प्रोसेसर एंड GPU के मामले में आप लोगों को पांचों ही लैपटॉप में यहाँ पर डिफरेंट देखने को मिलेगा, क्योंकि MSI Bravo 15 fully AMD laptop के साथ आता है, जो कि बहुत ही पावरफुल होने वाला है। और यहाँ पर इकलौता ऐसा लैपटॉप यहाँ पर आप लोगों को लिस्ट में दिख रहा है जो कि Asus TUF A15 है, जो, जो कि Ryzen 7 के प्रोसेसर के साथ आता है, 1650 Ti का कॉम्बिनेशन दिया जा रहा है। तो यहाँ पर मैं आप लोगों को यही कहूँगा कि आप लोग अगर सीपीयू के रिलेटेड ज़्यादा काम करने वाले हैं तो आप लोग ये Asus TUF A15 को कंसीडर करें। लेकिन आप लोग को अगर गेमिंग ज़्यादा करने वाले हैं तो Bravo 15 एक बहुत ही बढ़िया ऑल्टरनेटिव होने वाला है। और DELL G5 SE को यहाँ पर मैं पूरा क्रॉस कर देना चाहूँगा, क्योंकि ये लैपटॉप इस प्राइस में रेंज में लेना अब कोई भी ज़्यादा यहाँ पर वैल्यूएबल देने वाला नहीं है, क्योंकि इस प्राइस सेगमेंट में DELL G5 special edition का एक एक प्रॉपर ऑल्टरनेटिव जो है MSI Bravo 15 है, क्योंकि उसमें आप लोगों को बहुत ज़्यादा इंप्रूवमेंट के साथ इस प्राइस रेंज में देखने को मिलेगा। और रैम के मामले में भी चारों ही जो लैपटॉप है आप लोगों को एट एट जी बी का रैम देखने को मिल रहा है, लेकिन MSI का Bravo 15 में जैसा कि मैंने कहा कि इस प्राइस सेगमेंट में सिक्सटीन जी बी का रैम प्रोवाइड कर रहा है। तो आप लोगों को ये सारी चीज़ें ध्यान में रखते हुए ये चीज़ को देख के लेना है। और मैं यही कहूँगा कि इस लिस्ट में से मैं DELL G5 special edition को हटा देना चाहूँगा और HP Pavilion को भी मैं यहाँ पर ज़्यादा रिकमेंड नहीं करूँगा। सिर्फ Asus TUF A15 और HP Omen मैं यहाँ पर आप लोगों को बताऊँगा और MSI Bravo 15 इन दोनों ही लैपटॉप का बहुत ही बढ़िया ऑल्टरनेटिव हो सकता है। तो ये कुछ जो है डिफरेंस आप लोगों को ज़्यादातर देखने को मिलेगा। और भी एक दो चीज़ें आप लोगों को पोर्ट्स के मामले में देखने को मिलेगा, लेकिन वो ज़्यादा यहाँ पर काफ़ी लोगों के लाइफ में मैटर नहीं करता है। जो ज़्यादा मैटर करता है वो मैंने यहाँ पर आप लोगों को बताया हूँ। आप लोगों का मन में कोई भी डाउट है तो कमेंट बॉक्स में जाके कर दीजिएगा। अगर आप लोगों को डिटेल कंपैरिजन किसी भी लैपटॉप का चाहिए तो आप मुझे बता सकते हैं। और आप लोगों को अगर ये वीडियो थोड़ा सा ही पसंद आ गया होगा तो इस वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल पर अगर नए दोस्तों तो चैनल को सब्सक्राइब करके सपोर्ट कीजिए मुझे, ताकि फ्यूचर में ऐसी वीडियोज़ मैं आप लोगों के लिए लाता रहूँ। बाकी मैं मिलता हूँ आपसे अगली वीडियो में।